उधारण पांच भूमी के एक बिंदु पी से 10 मीटर उचे भवन के शिखर का उन्यन कोण 30 संच है भवन के शिखर पर एक जंडा लगाया गया है और पी से जंडे के शिखर का उन्यन कोण 45 संच है तो जंडे के डंडे की लंबाई और बिंदू P से भवन की दूरी ग्यात कीजिए हल आकरिती में AB भवन की उचाई है BD जंडे के डंडे की लंबाई है और P दिया हुआ बिंदू है ध्यान दीजिये की यहां दो समकोण त्रिभुच PAB और PAD है हमें जंडे के डंडे की लंबाई यानी BD और बिंदू P से भवन की दूरी यानी PA पता करना है चुकि हमें भवन की उचाई AB पता है इसी लिए पहले हम समकोण त्रिभुच PAB लेंगे यहां 10 तीस अज बराबर हम जानते हैं कि 10 थीटा जो है वो लंब बटा अधार होता है तो लंब यहां पे है AB और अधार है हमारा PA यानी 10 थीटा कमान हम जानते हैं कि यह होता है एक बटा वर्गुल तीन बराबर AB की जो लंबाई है जो भवन है उसकी लंबाई हमारे पस 10 दीवी यह बटा PA इसी लिए इसलिए PA तीरियक गुणा करेंगे हम PA का तुरियक गुणा करेंगे 2 पक्ष पर बराबर वर्ग मुल 3 का तीरियक गुणा दाय पक्ष में करेंगे तो यह हमें प्राप्तों का 10 वर्ग मुल 3 मीटर इस तरह से हमने PA की लंबाई ज्याद की इसी लिए P से भवन की दूरी 10 वर्ग मुल 3 मीटर है आईए अब हम यह मान लेते हैं आईए अब हम यह मान ले की BD बराबर X मीटर है तथा AD बराबर AB धन BD चुकि हमें मालूम है कि AB जो है हमारा 10 है 10 मीटर धन BD को हमने X मीटर माना है तो AD की कुल लंबाई 10 धन X मीटर होगी अब हम आगे देखते हैं अब समकोन त्रिभुच P A D में 10 42 अंश लेंगे हम 10 42 अंश बराबर 10 का मान फिर हम 10 धीटा बराबर लंब बटा अधार होता है तो इसमें हमारा जो लंब होगा वो AD लंब है और अधार हमारा P A है अब AD का जो हमने मान अभी ग्याद किया था 10 धन X मीटर ग्याद किया था और P A का मान हमने 10 वर्मुल 3 निकाला था अब हम जानते हैं कि 10 प्यताली संच का मान एक होता है बराबर 10 धन X बटा 10 वर्मुल 3 या अब हम 10 वर्मूल 3 का तिर्यक गुणा करेंगे बाय पक्ष्मर तो 10 वर्मूल 3 को एक से गुणा करेंगे तो 10 वर्मूल 3 बराबर 10 धन x 10 का पक्षांतर करेंगे हम तो यहां हो जाएंगा x बराबर 10 वर्मूल 3 रिण 10 या x बराबर 10 को हम उभाहिनिश निकाल लेंगे तो कोश्टक में वर्मूल 3 रिण 1 कोश्टक बन तो x कमान 10 कोश्टक में वर्मूल 3 रिण 1 कोश्टक बन मीटर होगा अतहा जंडे के डंडे की लंबाई 10 कोश्टक में वर्मूल 3 रिण 1 कोश्टक में वर्मूल 3 रिण 1 कोश्टक होगा तो यह इस उधारण का हल होगा उन्यन कोण का उँचाई एवं दूरी से संबंध हम देख चुके हैं हमने देखा था कि उन्यन कोण का मान वस्तु की उँचाई के बढ़ने के साथ बढ़ता है तथा वस्तु की प्रेक्षक से दूरी बढ़ने के साथ घटता जाता है